Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys hopefully आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइस आज हम डिस्कस करेंगे घटना चक्र सीरीज में SCIENCE से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, which one of the following is an enzyme. तो चार ऑप्शंस हमारे पास गिवन है। ऑप्शन ए है गैस्ट्रिन, ऑप्शन बी है केराटिन, ऑप्शन सी है ट्राइप्सिन एंड ऑप्शन डी है वैसोप्रेसिन। काफी अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को पोस्ट कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए और इस क्वेश्चन को पहले खुद से अटेम्प्ट कीजिए। होपफुली अभी तक आपने सही आंसर मार्क कर लिया होगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ट्राइप्सिन। देखिए जो ट्राइप्सिन है वो एक तरह का एंजाइम होता है और सभी एंजाइम एक तरह से हम उनको प्रोटीन कंसीडर करते हैं। सिर्फ एक एंजाइम को हम आरएनए कहते हैं यहाँ पर, या आप ऐसा समझ लो मेनली जो राइबोसोम होता है वो एक तरह का आरएनए होता है। वैसे जितने भी एंजाइम होते हैं इनको हम एक तरह से प्रोटीन कंसीडर करते हैं और ट्राइप्सिन को हम यहाँ पर एक डिफरेंस के अकॉर्डिंग समझते हैं, ट्राइप्सिन एंड पेप्सिन। अब देखिए पेप्सिन क्या होता है, स्टमक डाइजेस्ट जूस प्रोड्यूस करता है या एचसीएल प्रोवाइड करवाता है। और जो पेप्सिन है ये हमेशा एसिडिक मीडियम में काम करता है, मतलब जो भी हम प्रोटीन कंज्यूम करते हैं उसको चॉप करता है पीसेस में। और जो ट्राइप्सिन है ये रिलीज करता है हमारा पेनक्रियाज और ये बेसिक मीडियम में काम करता है। और ये भी क्या करते हैं, जो हम प्रोटीन कंज्यूम करते हैं उसको चॉप करता है पीसेस में। बाकी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। Trypsin playing the centre role that chops the protein chain into pieces. अब सेकंड क्वेश्चन से पहले हम एक क्विज डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर लिस्ट वन में हमें गिवन है कार्सिनोजेंस एंड लिस्ट सेकंड में हमें गिवन है ऑर्गन्स अफेक्टेड। तो एक बार हम यहाँ पर लिस्ट वन देख लेते हैं। Cigarette smoke, mustard gas, asbestos and vinyl chloride. और कौन कौन से ऑर्गन्स अफेक्ट होते हैं, lungs and arteries, lungs, lungs and pleural membrane and liver. काफी अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम वीडियो के अंत में डिस्कस करेंगे। तब तक आप आराम से सोचिए और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, golden rice has the highest quantity of. अब देखिए ये क्वेश्चन UPPCS में पूछा हुआ है 2011 में और इवन हरियाणा में भी क्वेश्चन आया हुआ है ये, golden rice has the highest quantity of, मतलब कौन सा विटामिन पाया जाता है। अब घटना चक्कर एक बेस्ट कंपाइलेशन है। अगर आप स्टेट पीसीएस या फिर सीडीएस और या SSC की तैयारी कर रहे हो, इवन UPSC की भी अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप घटना चक्कर को कंसिडर कर सकते हो। तो वहां पर आपको बेस्ट कंपाइलेशन देखने को मिलेगा और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे होते हैं उसी के बिहाफ पर एग्जामिनर हमेशा क्वेश्चन पूछता है। तो आप यहाँ पर इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। गोल्डन राइस हमें कौन से विटामिन में ज्यादा देखने को मिलता है, vitamin A, B, C and K. तो होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, विटामिन ए।
तो देखिए golden rice is genetically modified rice rich with vitamin A. Next question हम डिस्कस कर लेते हैं, among the following vegetables the maximum vitamin C is found in. काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए विटामिन सी का जब भी क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हम लोगों से डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ये सीट्रस फ्रूट है या नहीं, बट यहाँ पर क्वेश्चन काफी अच्छे से पूछा हुआ है। तो देखिए विटामिन सी हमें किसमें ज्यादा देखने को मिलता है, चिली में, पपकिन में, पी में या फिर रेडिश में। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए चिली। तो एक बार हम यहाँ पर डिटेल में इसको देख लेते हैं। तो चिली में कितना विटामिन सी होता है, 143.7 mg पर 100 ग्राम, और पंपकिन में 9 mg पर 100 ग्राम, पी में 40 mg पर 100 ग्राम एंड रेडिश में 14.8 mg पर 100 ग्राम। तो इस तरह से भी हमसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आपने यहाँ पर इसको भी अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is a rich source of iron. तो ये UPPSC 2008 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो हम देख लेते हैं यहाँ पर rich source of iron, carrot, pea, rice या फिर यहाँ पर ऑप्शन डी है स्पिनेच। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा स्पिनेच। स्पिनेच को हम हिंदी में क्या कहते हैं, पालक। तो देखिए रिच सोर्स ऑफ आयरन कौन कौन से होते हैं, मेथी वेजिटेबल 16.9 mg। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता कि सबसे ज्यादा आयरन हमें किसमें मिलता है, मेथी वेजिटेबल्स में। देन पुदीना में 15.6 mg, स्पिनेच में 10.9 mg, ग्राम में 9.8 mg, पोहा में 8 mg, पोहा चावल से ही बनता है मेनली, ओट मिल्स 5.3 mg, ground nut 8.5 mg। और एक डेली लाइफ में हमें कितना कंज्यूम करना चाहिए आयरन, 20 mg per day. Next और आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, match list one and list second. तो लिस्ट, लिस्ट वन एक बार हम देख लेते हैं, phobia, neurosis, hypochondria, insomnia. And list second में maladaptive habits, undue concern about health, lack of sleep, intense fear. अब ऐसे क्वेश्चंस जब भी हम अपने एग्जाम्स में देखते हैं तो हमें यहाँ पर देखना है कि हमें कौन सा पॉइंट आता है। तो इसमें से सबसे इजी कौन सा है, तो इसमें से इजी हो जाएगा हमारे लिए हाइपोकॉन्ड्रिया या फिर इंसोम्निया। अब इंसोम्निया क्या होता है, लैक ऑफ स्लीप। तो यहाँ से आपने कनेक्ट करना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, यहाँ हम डी लिख देते हैं, और उसके बाद इंसोम्निया, ये भी बहुत ईजी है। तो इंसोम्निया के हम यहाँ पर, इंसोम्निया बेसिकली होता है लैक ऑफ स्लीप। हाइपोकॉन्ड्रिया क्या होता है, undue to concern about health. तो ये भी काफ़ी ईजी था। तो यहाँ हम लिख देते हैं सी। उसके बाद न्यूरोलोसिस, ये मेंटल हेल्थ से रिलेटेड होता है। अगर कोई पर्सन एंजाइटी या फिर डिप्रेशन का शिकार है तो वो बेसिकली उसको न्यूरोलोसिस या फिर माल अडेप्टिव हैबिट्स की वजह से उसको एंजाइटी के अटैक्स आते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं बी। और फोबिया एक तरह से कोई भी हम यहाँ पर फोबिया कंसीडर कर सकते हैं, तो एक तरह से इंटेंस फियर, ये भी इजी था, तो यहाँ पर आ जाएगा ए, और यहाँ आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, 4 1 2 3। और हाँ जी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए phobia is a kind of intense fear from something, जैसे हाइड्रोफोबिया, अगर हमें पानी से डर लगता है। Ailurophobia is a fear of cats. Astraphobia is a fear of thunder and lightning. एक मूवी आई थी भूल भुलैया, उसमें आई थिंक एक एक्टर हैं और काफ़ी अच्छे कॉमेडियन एक्टर हैं, उनको पानी से डर लगता है, हाइड्रोफोबिया। तो इससे इस तरह से भी आप याद कर सकते हो, जब आप SCIENCE को डेली लाइफ से कंपेयर करोगे तो आपको ईजी रहेगा याद रखना। Achluophobia is a fear of darkness. Neurosis is a less serve than mental illness. जैसे कि मैंने आपको बताया कि वरी बहुत ज़्यादा हम लोग अगर टेंशन लें, fear, anxiety, feeling of insecurity, तो उससे जो हम लोग अपना यहाँ पर एक तरह से एक डिसीज हो जाती है, या फिर हमारी जो हैबिट्स होती हैं उसकी वजह से ब-, मतलब, अ, जो हमारी खराब हैबिट्स होती हैं। And hypochondria is a condition in which there is undue to concern about health. अगर कोई भी पर्सन अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रख रहा तो उससे भी हमारी जो हेल्थ है वो काफ़ी ख़राब हो जाती है, उसको क्या कहा जाता है, हाइपोकॉन्ड्रिया। एंड इंसोम्निया, अगर आप काफ़ी रातों से नहीं सोए हो तो ये भी एक तरह की बीमारी है इंसोम्निया। और जो हमारा क्विज है इसको एक बार हम देख लेते हैं। तो सिगरेट स्मोक ये बेसिकली हमारा कौन सा ऑर्गन अफेक्ट करता है, lungs and arteries. Mustard gas ये भी लंग्स अफेक्ट करता है। एस्बेस्टोस ये lungs and pleural membrane affect करता है। एस्बेस्टोस एक तरह से काफ़ी थिन होता है और जब हम सांस लेते हैं तो उसके साथ हमारी मतलब सांस के साथ हमारी बॉडी में एंटर कर जाता है और देन ये लंग्स एंड प्लूरल मेम्ब्रेन को डैमेज करना स्टार्ट कर देता है। एंड विनाइल क्लोराइड ये डैमेज करता है लीवर को। बाकी डिटेल में आपको एज इट इज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और पीडीएफ आपको जल्दी Telegram Channel पर मिल जाएगी। होपफुली जो आज हमने फाइव क्वेश्चन डिस्कस करे, फाइव प्लस वन एक क्विज डिस्कस करी, वो आपको समझ में आया होगा। इनकेस अगर आपका कोई डाउट है प्लीज कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा। नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.